हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सभी लोग? आज हम इस वीडियो में हमारा हिंदी का चैप्टर सिक्स, जिसका नाम है Mera Ahobhagya, ये मैं आपको कराने वाला हूँ। इसके हम questions answers करेंगे, ठीक है। इसके लिए आप वीडियो आखिरी तक जरूर देखना। लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे आगे के वीडियोस मिलते रहे। और इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने प्लेलिस्ट का लिंक दिया, जिस पर आप क्लिक करोगे तो आपको हमारे सारे वीडियोस जो छठी क्लास के अवेलेबल हो जाएंगे, वहाँ से मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखो आपको क्या है शब्दार्थ। फर्स्ट क्या हमें उपवन। उपवन मतलब क्या होता है? उद्यान। सेकंड क्या है? बकुल। बकुल का मतलब क्या होता है? मौलसिरी, वृक्ष का नाम, ठीक है, ये एक वृक्ष का नाम है। उसके बाद देखो आपको थर्ड में क्या दिया गया है? मध्याह्न। इसका मतलब क्या होता है? दोपहर, ठीक है, आफ्टरनून, आपको पता है। फोर्थ में क्या देखो संसर्ग, इसका मतलब क्या है? संगति, ठीक है। उसके बाद फिफ्थ में क्या है? मानसिक खाद्य, इसका मतलब क्या होता है? मन के लिए खुराक, जैसे चर्चा, ठीक है। आगे चलते भी देखो सिक्स में क्या दिया गया हमें, यहाँ पे सिक्स में हमें दिया गया है उल्लसित। उल्लसित मतलब क्या होता है? आनंदित। फिर उसके बाद क्या हमें सेवेंथ में विस्तृत। विस्तृत मतलब क्या होता है? बहुत बड़ा। उसके बाद हमारा एट्थ में क्या है? वार्तालाप, मतलब बातचीत, ठीक है, वार्तालाप मतलब बातचीत, बात करना। नाइन्थ में क्या है? धारणा। धारणा मतलब क्या होता है? विचार, ठीक है। टेंथ में क्या है? मनोवृत्ति। मनोवृत्ति मतलब विचार, ठीक है, दोनों का सेम मीनिंग है, ओके। उसके बाद हमारा मनोवृत्ति के बाद लास्ट क्या है? अहोभाग्य। अहोभाग्य मतलब सौभाग्य, ठीक है, क्लियर। सौभाग्य मतलब आपको मालूम है कि मेरा सौभाग्य है, मेरी खुशकिस्मती है, ऐसा बोलते हैं ना, वही यहाँ पर है। चलो भी आगे चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। हमें क्वेश्चन नंबर टू में क्या दिया गया है? रिक्त स्थानों की पूर्ति करो, मतलब फिल इन the blanks. पहला क्या है? शांति निकेतन में हमारे कमरे के बाहर एक विस्तृत बरामदा था। क्या यहाँ पे बोल रहे हैं कि शांति निकेतन जो था ये क्या था? गेस्ट के रुकने के लिए जगह थी, ठीक है, शांति निकेतन जो हमने चैप्टर में देखा है। तो क्या बोलना है कि शांति निकेतन के बाहर एक विस्तृत मतलब कि एक बहुत बड़ा बरामदा था। तो यहाँ पे आपको विस्तृत ये वर्ड याद रखना है, ये आपको एग्जाम में लिखना रहेगा। सेकंड क्या है? हम बेसब्री से गुरुदेव से मिलने का इंतजार करने लगे। यहाँ पे आपका आंसर क्या है? बेसब्री। ये आपको याद रखना है, एग्जाम में ये नहीं दिया रहेगा, ये आपको लिखना रहेगा। थर्ड क्या है? हम सबको गुरुदेव से परिचित कराया गया। यहाँ पे आपका आंसर क्या है? गुरुदेव, ठीक है। फोर्थ क्या है? गुरुदेव ने जब लिखना शुरू किया तब बंगला भाषा, तब बंग, बंगला भाषा में ऐसी कोई चीज़ नहीं थी। क्या बोल रहे हैं कि गुरुदेव जो थे जब उन्होंने लिखना शुरू किया तब ये जो बांग्ला भाषा है उसमें ऐसी कोई चीज़ नहीं थी। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या? बांग्ला, ओके।
बांग्ला हमारा आंसर है। अब देखो आते हैं प्रश्न नंबर थ्री की तरफ। प्रश्न नंबर थ्री में हमें क्या दिया गया है, यहाँ पे कथन के सामने सही और गलत का चिन्ह लगाओ। मतलब क्या सही है क्या गलत है, हमें उसके सामने टिक करना है। पहला क्या है, गुरुदेव को प्रारंभिक कहानी प्रारंभिक कहानियाँ ग्रामीण जीवन की हैं। क्या बोल रहे हैं, देखो यहाँ पर प्रारंभिक मतलब क्या आप बोल सकते हो शुरुआत, ग्रामीण मतलब क्या आप बोल सकते हो गाँव, ये सब का जो इलाका होता है वो। क्या बोले, गुरुदेव ने जो कहानियाँ पहले लिखना शुरू किया था उनकी कहानियाँ पहले की ग्रामीण जीवन की थी, मतलब गांव के जीवन के बारे में थी, तो ये सही है, ठीक है। सेकंड क्या, शांति निकेतन के अतिथि भवन बकुल वृक्षों के बीच बना था। तो देखो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि जो शांति निकेतन था, ये जो गेस्ट के रुकने के लिए जगह थी, होटल जो था, इसको बोल रहे हैं कि ये बकुल वृक्षों के बीच में था, तो ये गलत है। हमने चैप्टर में क्या देखा, ये अशोक वृक्षों के बीच में बना था, तो ये गलत है। थर्ड क्या है, यहाँ पे देखो काबुली वाला गुरुदेव के घर आता था, तो ये क्या है, ये राइट है, ठीक है, क्योंकि काबुली वाला जो है वो गुरुदेव के घर पे आता था। ओके, अब आगे क्या है देखो फोर्थ में, गुरुदेव गुरुदेव ने लेखकों के दल से 40 मिनट तक बातें की, तो ये सही है। उन्होंने यहाँ पे हमें चैप्टर में दिया गया है कि वो बैठकर जो लेखकों के दल थे उनसे 40 मिनट बैठ के बात की, तो सही है। अब लास्ट क्या है, गीतांजलि, गीतांजलि को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, तो ये क्या है, ये रॉन्ग है, ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला था, इनको नोबल नोबल पुरस्कार मिला था, ठीक है। चलो भी आगे चलते हैं फोर्थ में। देखो हमें फोर्थ में क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखो। पहला क्या है, साहित्यिक कार्यक्रम कहाँ होने वाला था। क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, जो साहित्यिक कार्यक्रम था वो कहाँ पर होने वाला था। हमने क्या देखा चैप्टर में, साहित्यिक कार्यक्रम शांति निकेतन में होने वाला था, ठीक है, शांति निकेतन जो होटल है यहाँ पर होने वाला था। सेकंड क्या है, गुरुदेव की कहानियों में कौन सी मनोवृत्ति के दर्शन होते हैं। क्या बोले, जो गुरुदेव की कहानियां हैं उनमें कौन सी जो आ, कौन से हमें दर्शन होते हैं। मनोवृत्ति मतलब क्या आप बोल सकते हो आ, विचार, ठीक है, कौन से विचार हमें सो, सो, सोचने मिलते हैं, सुनने मिलते हैं उनकी कहानियों द्वारा। तो आप क्या लिखोगे उत्तर में, तो देखो यहाँ पे हमें उत्तर में क्या दिया गया है, गुरुदेव की कहानियों में ग्रामीण जनता की मनोवृत्ति के दर्शन होते हैं। क्या बोले, जो गुरुदेव की कहानियां हैं उनमें हमें जो ग्रामीण जनता है, जो गांव की जनता है, उनके बारे में हमें पता चलता है, उनका हमें दर्शन मिलता है, ठीक है, उनके कहानियों द्वारा। अब आगे देखो आपको थर्ड में क्या दिया गया है, यहाँ पे संस्मरण में किस कहानी का उल्लेख किया गया है। अब देखो यहाँ पे क्या बोले कि संस्मरण जो है हमारा, उसमें किस कहानी का उपयोग किया गया, उल्लेख किया गया है। तो आप उत्तर में क्या लिखोगे यहाँ पर, संस्मरण में काबुली वाला कहानी का उल्लेख किया गया है, ठीक है। फोर्थ में क्या है, लेखक आनंद विभोर क्यों हुए। तो देखो यहाँ पर आपका उत्तर क्या है, लेखक ने जब यह जाना कि जिस कमरे में उन्हें ठहराया गया है वहीं बैठकर गुरुदेव ने अपनी गीतांजलि का अधिकांश भाग लिखा था, तो वो तो वे आनंद विभोर हो गए। क्या यहाँ पर बोल रहे हैं, कि जो लेखक थे हमारे ये कहानी में, जब उन्हें ये मालूम पड़ा कि जिस कमरे में उन्हें ठहराया गया है, जिस कमरे में उन्हें रहने के लिए दिया गया है, उस कमरे में ही उनके जो गुरुदेव है, उन्होंने बैठकर अपनी गीतांजलि का ज़्यादातर जो अधिकांश जो भाग है, जो ज़्यादातर भाग है, उन्होंने वहीं पर बैठकर लिखा था। तो वो क्या हो गए? आनंद विभोर हो गए, वो एकदम खुश हो गए। ठीक है? फिफ्थ में क्या कार्यक्रम की अध्यक्षता कौन करने वाला था? तो आपका उत्तर क्या है? कार्यक्रम की अध्यक्षता गुरुदेव रविंद्रनाथ करने वाले थे। ठीक है? अब आते हैं हम प्रश्न नंबर फिफ्थ पर। क्या हमें यहाँ पे दिया गया? समानार्थी शब्द। पहला क्या है? संसार। तो इसका समानार्थी क्या है? जगत। समानार्थी मतलब क्या है? मीनिंग्स। ठीक है? सेकंड क्या है? आश्चर्य। आश्चर्य क्या हमारा समानार्थी क्या है? अचरज। फिर क्या थर्ड? आनंद। आनंद का हमारा समानार्थी क्या है? हर्ष। उसके बाद फोर्थ में क्या? असाधारण। इसका हमारा समानार्थी क्या है? अजीब। ठीक है? अब आगे क्या है? आगे हमें देखो फिफ्थ में दिया गया खुश, खुशी, इसका समानार्थी है प्रसन्नता। फिर क्या है? क्षमता। क्षमता का समानार्थी है शक्ति। अब देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है? विरुद्धार्थी शब्द। ओके, तो विरुद्धार्थी मतलब अपोजिट वर्ड्स। पहला क्या है? वहां। वहां का अपोजिट यहाँ। सेकंड क्या है? ऊपर। ऊपर का अपोजिट, अपोजिट नीचे। थर्ड में क्या है? एक। एक का अपोजिट अनेक। ठीक है, आगे क्या है? फोर्थ में क्या हमारा? बाहर। बाहर, बाहर का अपोजिट अंदर। फिफ्थ में क्या है? ग्रामीण। ग्रामीण का अपोजिट शहरी। ग्रामीण मतलब क्या होता है? गांव। ठीक है। सिक्स क्या है? बच्चा। बच्चा का अपोजिट बूढ़ा। ओके, अब चलते हैं हमारे प्रश्न नंबर सेवन पर। प्रश्न नंबर सेवन पे हमें क्या बोल रहे हैं? निम्नलिखित शब्दों के लिंग और वचन बदल कर लिखो। देखो यहाँ पे हमें क्या बोल रहे हैं, तो यहाँ पर देखो हम स्त्रीलिंग का क्या करेंगे, बहुवचन में लिखेंगे। यहाँ पे हमें स्त्रीलिंग में दिया रहेगा और यहाँ पे हमें उसका बहुवचन लिखना है। तो यहाँ पे मतलब एक वचन स्त्रीलिंग में है, उसको हमें बहुवचन में लिखना है। और ये वाले में देखो ये पुल्लिंग है, एक वचन यहाँ पे पुल्लिंग है, यहाँ पे हमें इसको बदल के बहुवचन में लिखना है। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। पहले क्या भैंस, भैंस का हमारा बहुवचन क्या आएगा? भैंसे। फिर क्या है? बिल्ली, बिल्ली का हमारा बहुवचन क्या है? बिल्लियाँ। फिर क्या घोड़ी, घोड़ी का हमारा बहुवचन घोड़ियाँ। नागिन, नागिन का क्या है? नागिने। चुहिया, चुहिया का क्या है? चुहिया। ठीक है, अब आगे आते हैं, यहाँ पे पुल्लिंग में दिया है सारा, ये एक वचन में है और हमारा बहुवचन में यहाँ पे हमें लिखना है इसको बदल कर। पहला क्या? भैंसा, भैंसा का बहुवचन क्या है? भैंसे। फिर क्या? बिलाव, बिलाव का बहुवचन क्या है? बिलाव ही रहेगा। ठीक है, ये चेंज नहीं होगा, बिलाव का बिलाव रहेगा। फिर क्या? घोड़ा, घोड़ा का बहुवचन है घोड़े। नाग, नाग का बहुवचन है नाग, नाग का नाग रहेगा। ठीक है, नाग का बहुवचन नागे ये सब नहीं होगा, नाग का नाग ही रहेगा। फिर क्या? चूहा, चूहा का बहुवचन है चूहे। क्लियर, ये हमने कर लिया। तो यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अब इसके अगले वीडियो में हम करेंगे नदी के कंधे पर, ये अगला चैप्टर जो मैंने लिख के रखा है, मैं आपको ये कराऊंगा अगले वीडियो में। ठीक है, तो इस चैप्टर को आप अच्छे से पढ़ लो, रिवाइज कर लो, लर्न कर लो, ताकि अगर आपका टेस्ट हो तो आपके फुल मार्क्स आए। मिलते भी अगले वीडियो में। अगर आपका वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.